हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। आज लाइव नहीं आए हैं दोस्तों क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा लेट भी हो गया था, डिले भी हो गई थी class, तो फिर ऐसा किया गया, सोचा गया कि रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आपको प्रीमियर करके दे दिया जाए, जिससे आपको कंटेंट भी बेहतर मिल जाए और कम से कम समय में आप अच्छे से चैप्टर तैयार कर लें। क्योंकि पिछले एक दो दिनों में हम लोगों का एक्सपीरियंस काफ़ी ख़राब रहा है, लाइव class चलते चलते बीच में इंटरप्ट हो जाता था। तो आज की class में हम लोग पढ़ेंगे बेसिकली अम्ल, क्षार और लवण, ठीक है। chemistry का ये अगला चैप्टर है, सीरीज चल रही है बहुत ही अच्छे तरीके से। जैसा कि मैंने आपको बताया है, इस सीरीज में दो दिन physics की, दो दिन chemistry की और दो class होती है आपकी बायोलॉजी की हर एक हफ्ते में, ठीक है। जब जब ये class नहीं हो पाती है तो फिर ये दो class कंप्लीट कराई जाती है जैसे तैसे करके। तो अब हम लोग इस सीरीज को बढ़ाते हुए आज बात करेंगे अम्ल, क्षार और लवण की, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा बेसिक जान लेते हैं ये अम्ल, क्षार और लवण होता क्या है, ठीक है। तो अम्ल, क्षार और लवण यानी acid, BASE और SALT. अम्ल, क्षार और लवण। देखो पहले acid को समझो। acid की थ्योरी क्या है। acid का मतलब ये होता है, कहना ये होता है कि अम्ल वह पदार्थ होता है जो जल में घुल करके जल में घुल करके H plus ion देता है। एक थे आरहेनियस साहब, आरहेनियस, इन्होंने ये बताया कि अम्ल वो पदार्थ होता है जो जल में घुल करके H plus ion देता है, ठीक है ना। जल में घुलकर, जल में घुलेगा तो H plus ion देगा, ठीक है। आरहेनियस के अनुसार ये तो था। इनके अलावा एक और आए, ब्रॉन्स्टेड लॉरी आए, ब्रॉन्स्टेड और लॉरी। इन्होंने क्या बताया? इन्होंने कहा कि अम्ल वो पदार्थ होता है, अम्ल वो पदार्थ होता है जो जो प्रोटॉन त्यागने की, प्रोटॉन देने की क्षमता रखता है, ठीक है ना, प्रोटॉन देने की क्षमता रखता है। तो प्रोटॉन देने की क्षमता रखता है, अम्ल वो पदार्थ होता है। जस्ट इसके उल्टा, मतलब अब भाई यही दोनों साइंटिस्ट हैं तो ऐसा तो है नहीं कि अम्ल के बारे में बताए और किसी के बारे में नहीं बताए। अम्ल के बारे में जो जो बताए जस्ट उसका अपोजिट BASE के बारे में बताए हैं, ठीक है। अच्छा, BASE आप समझो, इससे पहले समझ लो भस्म। देखो क्षार जो है ना, एक्चुअली में क्षार क्षार नहीं होता है, पहले होता है भस्म। भस्म को भस्म को दो टाइप से हम लोग डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। एक भस्म वो होता है जो जल में घुलनशील होता है, जल में घुलनशील होता है, और एक होता है जल में अघुलनशील, जल में अघुलनशील।
तो जो जल में अघुलनशील होंगे वो तो भस्म ही रहेंगे, लेकिन जल में जो घुलनशील होते हैं उन्हें कहा जाता है क्षार, ठीक है ना। तो हम लोग कह सकते हैं कि सभी क्षार भस्म होते हैं, लेकिन सभी भस्म क्षार नहीं हो सकते, ठीक है। तो जब क्षार की बात की जाए तो आप समझिएगा कि वो जल में घुलनशील है, एक बात तो कंफर्म होनी चाहिए। चलो अब यहां पर आरहेनियस ने कहा था कि आरहेनियस के अनुसार जल में घुलकर H प्लस आयन देता है ACID के क्षेत्र में, लेकिन BASE के केस में क्या होता है, BASE के केस में ये जल में घुल करके OH आयन देता है, ठीक है, जल में घुल करके OH माइनस आयन देता है, ठीक है, ये BASE के केस में होता है। और ब्रॉन्स्टेड और लॉरी ने क्या कहा, इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा, यहां पर तो कहा था इन्होंने प्रोटॉन देने की क्षमता होती है, यहां पर ये कह रहे हैं कि ये इलेक्ट्रॉन देने की क्षमता होती है, या कहें प्रोटॉन ग्रहण करने की क्षमता होती है, प्रोटॉन ग्रहण करने की क्षमता होती है, करने की क्षमता होती है, ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब बात करते हैं SALT की। ये जो SALT वाला मैटर बचा ये क्या है, ये बेसिकली अम्ल और भस्म का, अम्ल और भस्म का मिश्रण होता है, यानी अम्ल और भस्म मिलकर के, अम्ल और भस्म मिलकर के, मिलकर के बनाते हैं लवण, ठीक है, यानी कि acid plus base is equal to salt, ठीक है। यहां पर एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग, HCl है, जैसे HCl हाइड्रोक्लोरिक ACID होता है, इसमें अगर हम लोग NaOH करते हैं, NaOH, NaOH एक क्षार है, एक भस्म है, ठीक है, तो HCl और NaOH के साथ जब अभिक्रिया कराएंगे तो क्या निकलेगा आपका, निकल जाएगा NaCl, NaCl plus H2O निकलता है, एक पानी का निकल जाएगा और एक NaCl निकलेगा। और NaCl जो होता है यही होता है आपका क्या, यही होता है आपका SALT या नमक। क्लियर है? तो ये इतना समझ में आया आपको कि अम्ल, क्षार और लवण ये बेसिकली होते क्या हैं, ठीक है, बेसिक बेसिक समझो। अब हम लोग बात करेंगे जब चेक कैसे करते हैं, यानी परीक्षण कैसे करते हैं। तो परीक्षण करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, परीक्षण यानी टेस्टिंग। तो परीक्षण करने के लिए क्या किया जाता है कि इसको लिटमस पेपर एक होता है, लिटमस पेपर, ठीक है, लिटमस पेपर, लिटमस पेपर को डाला जाता है उसके घोल में, ठीक है। अब लिटमस पेपर को अगर डालेंगे अम्ल के घोल में, ठीक है, मतलब कि एक घोल में डालेंगे तो पता कैसे लगेगा कि घोल जो है वो अम्लीय है या क्षारीय है, कैसे पता लगेगा? पहले बात तो एक बार मैं फिर से रिवाइज कराना चाहूंगा, जल में अगर घुलेगा तभी वो भस्म क्षार है, ठीक है। तो जब मैं क्षार बात करूं तब आप समझिएगा वो विलयन जो है वो जल में घुलनशील है। अब इसको पता करने के लिए लिटमस पेपर को इसमें डालेंगे। अगर लिटमस पेपर दो टाइप से, मान लो लाल लिटमस पेपर को डालते हैं, लाल लिटमस पेपर अगर मान लीजिए नीला हो जाता है, नीला हो जाता है, तब तो विलयन कौन सा है, विलयन जो होगा ये इस केस में विलयन जो होगा, विलयन जो होगा ये क्षारीय हो जाएगा, ठीक है। और अगर, अगर नीले लिटमस पेपर को, नीले लिटमस पेपर को डालने पर ये लाल हो जाता है, लाल हो जाता है तो विलयन अम्लीय होगा, ठीक है, अम्लीय होगा। इतना समझ में आया कि अगर हम लोग लिटमस पेपर से ही परीक्षण करते हैं मान लो, ठीक है, वैसे तो बहुत सारी चीजें होती है परीक्षण करने का, लेकिन लिटमस पेपर अगर लेते हैं, वन ऑफ द सॉल्यूशन है, तो लाल लिटमस पेपर अगर नीला हो जा रहा है तो विलयन मतलब क्षारीय है, और अगर नीला लिटमस पेपर लाल हो जा रहा है तो वो अम्लीय है। अब इसको आप याद कैसे करोगे, मतलब जैसे ट्रिक अपने रूप में बना सकते हो, जैसे अम्ल होता है ना, अम्ल, अम्ल होता है तो अम्ल को आप कैसे लिखोगे, जैसे पढ़ते हो अम्ल, अम्ल, तो आप लास्ट में ल आ रहा है, लास्ट में ल आ रहा है, तो ल से आप समझोगे कि ये लाल हो जाता है, लास्ट में लाल होगा, ठीक है ना, अम्ल, ठीक है, अम्ल लास्ट में ल आ रहा है तो मतलब लाल हो जाएगा, लिटमस पेपर की बात की जा रही है। तो ऐसा मतलब अपने मन में बना सकते हो, कोई जरूरी नहीं है ये बहुत अच्छी ट्रिक हो, लेकिन जिस भी प्रकार से आपके दिमाग में बैठ जाए बस वही सही अच्छा है, ठीक है। तो ये इतना समझ में आ गया। अब हम लोग क्वेश्चन और आंसर्स देखते हैं और सॉल्व करते हैं प्रैक्टिस सेट। चलो पहला क्वेश्चन, अम्ल वह पदार्थ है जो जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है या इलेक्ट्रॉन प्रदान करता है या प्रोटॉन देता है या OH माइनस आयन देता है। तो मैंने आपको बताया था ब्रॉन्स्टेड और लॉरी वाला सिद्धांत, जिन्होंने बताया था कि ये पदार्थ अम्ल वह पदार्थ है जो प्रोटॉन देता है, ठीक है ना। और वहीं आरहेनियस ने क्या बताया था कि H प्लस आयन देता है। तो दोनों का आप याद रखेंगे, क्लियर है। चलो तो दूसरा और इसके विपरीत जो होगा वो क्या होगा, यहां पर देखो प्रोटॉन देता है, वहां पर क्या रहेगा, प्रोटॉन ग्रहण करता है। यहां पर आप ये इलेक्ट्रॉन नहीं बोलेंगे, प्रोटॉन, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो है वो नाभिक के किनारे किनारे चक्कर लगाता है, जबकि प्रोटॉन नाभिक के अंदर होता है। तो प्रोटॉन संख्या में इलेक्ट्रॉन के बराबर हो सकते हैं, लेकिन सारी क्वालिटीज नहीं बराबर होगी, ठीक है ना। मतलब सारी क्वालिटीज में आप एक दूसरे के नेगेटिव नहीं बोलेंगे, ठीक है ना। चलो तो प्रोटॉन ये देता है और क्षार के केस में प्रोटॉन ग्रहण करेगा। अम्ल व भस्म की अभिक्रिया के फलस्वरूप बने पदार्थ को क्या कहते हैं? अम्ल और भस्म, मैंने आपको अभी बताया, एक एग्जांपल दिया था कि NaOH है, NaOH है प्लस इसमें HCl से अगर क्रिया कराएंगे तो क्या बनेगा, इसके तहत क्या आएगा, NaCl प्लस H2O आएगा, ठीक है। NaCl यानी कि ये क्या है, लवण बन रहा है, लवण बोले तो SALT बन रहा है, ठीक है, SALT बन रहा है और ये बन रहा है जल या वाटर, ठीक है। तो NaOH यानी कि ये ये तो भस्म है अपना, और ये है क्या, ये क्या है आपका अम्ल है। तो अम्ल और भस्म की प्रक्रिया से क्या बन रहा है, लवण बन रहा है, SALT बन रहा है। तो आप यहां से बी ऑप्शन आप लगा देंगे। क्लियर है ना बिल्कुल। चलो आगे, अम्ल एवं भस्म के परीक्षण के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो अम्ल और भस्म के परीक्षण के लिए लिटमस पेपर का यूज किया जाता है, ठीक है, लिटमस पेपर का यूज किया जाता है। चलो अब लिटमस पेपर में भी मैंने आपको बताया कि अगर अगर आपका नीला लिटमस पेपर है, नीला है और ये हो जा रहा है लाल, तो मतलब विलयन जो है ये अम्लीय है, ठीक है। और अगर लाल लिटमस पेपर है और विलयन में डालने के बाद ये नीला हो जा रहा है तो ये विलयन जो है ये क्षारीय है, ठीक है ना। चलो आगे देखते हैं। लाल लिटमस पेपर को नीला कौन करता है? लाल से नीला हो जा रहा है तो वो भस्म है। क्लियर। आगे, जल में घुलनशील भस्म को क्या कहते हैं? जल में घुलनशील जो भस्म होगा उसी को क्षार करते हैं, कहते हैं। शुरुआत में ही मैंने आपको बताया है, ठीक है, अल्काली। अगला, सभी अम्ल जल में घुल करके क्या प्रदान करते हैं? देखो कोई भी अम्ल हो अगर वो जल में घुलेगा तो क्या वो प्रदान करेगा? वो H प्लस आयन देगा, आरहेनियस के अनुसार, आरहेनियस के अनुसार, आरहेनियस साहब ने ये बताया था, ठीक है, कि सभी अम्ल जो होते हैं वो जल में घुलने के बाद H प्लस आयन देते हैं। आगे, और वहीं क्षार के लिए इन्होंने बताया था कि OH माइनस आयन देते हैं। pH मान का निर्धारण किसने किया था? अब pH value हम लोग जानेंगे, pH मान। तो pH बेसिकली एक स्केल है जिसके थ्रू हमें ये पता लगता है कि आ, कोई भी चीज है, जो भी विलयन है वो एसिडिक है या फिर BASE है, ठीक है। अब इसमें एक रेंज होती है, वो रेंज के बारे में अभी धीरे धीरे आपको बताऊंगा, सब कुछ पता चलेगा, ठीक है। और इसमें सात से चौदह तक का, मतलब जीरो से लेकर के चौदह तक का होता है स्केल में मान गणे होते हैं, आंकड़े प्रदर्शित होते हैं, उसमें सात पर रहेगा तो न्यूट्रल रहेगा। चलो अभी डिटेल में बताऊंगा आपको। फिलहाल पीएच मान का निर्धारण किसने किया था? इसको सारेंसन ने किया था। किसने? सारेंसन ने। तो सारेंसन जी का नाम आप याद रखेंगे। आगे, शुद्ध जल में हाइड्रोजन आयन सांद्रण का मान कितना होता है? अब देखो, शुद्ध जल में हाइड्रोजन आयन का सांद्रण पूछा गया है, यानी कि शुद्ध जल में देखो ये जो पीएच स्केल होता है ना, बेसिकली ये पीएच स्केल जो होता है, ये pH मान जिसे ज्ञात किया जाता है, तो pH मान बेसिकली ये हाइड्रोजन आयन के सांद्रण को लेकर के ही डिसाइड किया गया है। अब हाइड्रोजन आयन जो है, क्योंकि हाइड्रोजन आयन आपको पता है वन एच वन होता है, वन एच वन यानी एक ही प्रोटॉन होते हैं, एक ही इलेक्ट्रॉन होते हैं और एक ही इसकी परमाणु भार होती है, ठीक है। तो इसके अनुसार जब इसका लिया गया, एक स्केल बनाई गई, पीएच मान बनाया गया, तो उसमें जीरो से लेकर के चौदह तक देखा गया। अब उसमें हाइड्रोजन आयन की सांद्रता को ही करके इसमें एक आ, मतलब उसी से कैलिब्रेट करके बनाया गया। अब इसमें जल जो है पाया गया कि जल एक ऐसा मटेरियल है, एक ऐसा पदार्थ है दोस्तों जो रंगहीन, गंधहीन, स्वादहीन और जीरो पीएच मान वाला है, ठीक है। मतलब ना इसमें कोई कलर है, ना इसमें कोई स्वाद है, प्रोटीन भी नहीं है, ठीक है, कोई कैल्शियम भी नहीं है, कोई विटामिन भी नहीं है, और फिर भी ये मानव शरीर के लिए अत्यंत आवश्यक होता है। ना ये अम्लीय है, ना ये क्षारीय है, ये बिल्कुल न्यूट्रल होता है और ये सात पर होता है। जब ये स्केल बनाया गया तो इसमें सात को रखा गया जीरो पर मानकर, मतलब इसको न्यूट्रल वैल्यू मानी गई, ठीक है, ये मानी गई न्यूट्रल वैल्यू, मतलब जिसका पीएच मान सात है तो वो ना acid है ना वो BASE है। अब सात से अगर ऊपर जाते हैं, मतलब मैंने आपको बताया ये चौदह तक जाएगा और ये जीरो से शुरू होगा, तो सात से अगर चौदह तक जाते हैं तब क्या पाते हैं कि वो जो मटेरियल है वो क्षारीय शो होता है, ठीक है, क्षारीय शो हो रहा है। और अगर सात से नीचे आ रहे हैं तो वो अम्लीय शो हो रहा है, अम्लीय क्वालिटी उसकी शो हो रही है, ठीक है। जल जो है ये सात पर है। अब ये जो पीएच मान होता है ये लॉगरिथमिक वैल्यू होती है, इसीलिए टेन टू पावर माइनस में करके यहाँ पर लॉगरिथमिक वैल्यू दी जाती है। तो अगर आपसे जल के केस में पूछा जाए, शुद्ध जल के केस में पूछा जाए, ठीक है, अब इसमें भी बहुत सारे जल होते हैं, वर्षा का जल होता है, शुद्ध जल होता है, ठीक है, उसमें कोई अगर त्रुटियां मिला दो तो वो भी एक जल होता है। तो शुद्ध जल की बात की जाए, जो प्योर प्योर जल है वो सात पीएच मान वाला होगा, यानी कि वो दस की घात माइनस सात वाले हाइड्रोजन आयन के सांद्रता का मान शो करेगा। जितनी वैल्यू होगी उसी को आप करेंगे। यहाँ पर लॉगरिथमिक वैल्यू होती है और नेगेटिव में टेन टू पावर करके आप निकालेंगे, ठीक है। अगर अब यहीं पर मैं आपसे कहूं, जैसे मानव रक्त का पीएच मान है, मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है, क्षारीय होता है, सात दशमलव चार होता है। ऐसे बहुत सारे, अभी मैं आपको पूरा लिस्ट भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारी चीजें होती हैं। अगर मैं आपको एग्जांपल में बोलूं कि किसी का पीएच मान आठ है, ठीक है, तो बताओ वो हाइड्रोजन आयन का सांद्रण का मान उसका कितना होगा, तो आप बताएंगे ten to power minus eight. Clear है ना, समझ में आ रहा है? अगर आपसे चार बोला जाए तो ten to power minus four. Okay, चलो आगे।
क्षारीय घोल का पीएच मान कितना होता है? क्षारीय घोल का पीएच मान, अब अगर कोई क्षारीय घोल है उसका पीएच मान कितना होगा? मैंने आपको बताया स्केल होगा, सात में न्यूट्रल है, इसके ऊपर जाएंगे तो क्षारीय है, तो ये क्षारीय है, तो सात से अगर अधिक है तो वो घोल जो है ये क्षारीय है, सात से कम है तो वो एसिटिक है। ठीक, आगे अगला क्वेश्चन है, दूध का पीएच मान होता है। दूध का पीएच मान, अब देखो दूध जो होता है ये अम्लीय होता है, कैसे पता? आपने पढ़ा होगा लैक्टिक ACID होता है ना, दूध में कौन सा ACID पाया जाता है? लैक्टिक ACID, याद रखना ये भी पूछा जाता है। ठीक है, दूध में लैक्टिक ACID पाया जाता है और इसका पीएच मान होता है 6.6। यहाँ पर आपके सामने कुछ लिस्ट दिए गए हैं पदार्थों के जिनका पीएच मान लिखा गया है। ठीक है, जैसे जल का पीएच मान सात होता है, दूध का पीएच मान 6.4 या 6.6 के आसपास में होता है, सिरके का पीएच मान तीन होता है, सिरका और ज्यादा अम्लीय होगा, जितना ज्यादा इधर आता जाएगा सात से कम होती जाएगी वैल्यू, उतना ज्यादा अम्लीय होता जाएगा। कभी-कभी क्वेश्चंस ऐसे बनते हैं कि इनमें से कौन सा सबसे ज्यादा क्षारीय है, तो सबसे ज्यादा क्षारीय मतलब जो सात से सबसे ज्यादा दूर हो, और सबसे ज्यादा अम्लीय मतलब जो सात से सबसे ज्यादा दूर हो। ठीक है, इधर माइनस में, तो जो करीब में होंगे वो कम अम्लीय और कम क्षारीय होंगे, जो जितनी ज्यादा दूर होगा उतनी ज्यादा क्षारीय या अम्लीय शो करेगा। ठीक है, तो सात से वैल्यू हमेशा देखेंगे। अब यहाँ सिरके का पीएच मान देखो तीन है, तो ये अधिक अम्लीय है। क्लियर है ना, दिख रहा है? चलो रेड कलर कर लेते हैं। हाँ, सिरके का जो है ये अधिक अम्लीय है। मानव रक्त का पीएच मान सात दशमलव चार होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है एग्जाम में क्वेश्चन। तो मानव रक्त का पीएच मान सात दशमलव चार। नींबू, नींबू भी दोस्तों खट्टा होता है और ये क्या है, ये एक अम्लीय होता है। अच्छा एक चीज और, जब भी आप अम्ल और क्षार पढ़ो ये चीज भी ध्यान रखना कि जो भस्म होता है या कहे कि आगे चल करके जो क्षार बनता है, भस्म जो होता है, इसका स्वाद कड़वा, कड़वा या कड़वा, कैसला या खारा, जो भी आप कहो, ठीक है, तीखा मत बोल देना, तीखा तो मिर्च होता है, ये कड़वा, खारा या कैसला, ठीक है, जैसे भी आपको दिखो। और जो अम्ल होता है ये खट्टा होता है। अम्ल क्या होता है, ये खट्टा होता है स्वाद में, ठीक है, तो ये बात भी ध्यान रखेंगे आप। NaCl का पीएच मान क्या होगा, चूंकि NaCl एक SALT है और ये क्या करता है, ये अम्ल और भस्म दोनों को मिला करके बनता है, ठीक है, तो जब दोनों को मिला करके बनेगा तो इसका सात होगा पीएच मान, ठीक है ना, सात होगा। शराब का पीएच मान दो दशमलव आठ होता है। मानव मूत्र का पीएच मान होता है चार दशमलव आठ से आठ दशमलव चार के बीच में। अम्लीय भी होता है और क्षारीय भी। देखो आप चार दशमलव आठ पर हो यानी सात से नीचे हो, तब अम्लीय शो हो रहा है, और एक रेंज होता है 8.4 तक होता है तो फिर आप ये क्षारीय भी, यानी अम्ल से क्षार के बीच में रेंज होता है, ऑन एन एवरेज इसके निकाल करके बोलते हैं, ठीक है, मानव मूत्र का पीएच मान। दूसरी बात एक आ, देखो कभी-कभी क्या होता है कि कोई भी विलयन हो वो उसमें, या मानव शरीर है ये ले लो, मानव शरीर में कभी-कभी सुनते हो ना कि एसिडिटी बढ़ गई है। एसिडिटी का क्या मतलब? ACID बढ़ गया है पेट में, जब ACID बढ़ गया है यानी अम्ल की मात्रा आपकी बढ़ गई है मानव शरीर में, तो इससे फिर दिक्कत होता है, डिहाइड्रेशन वगैरह होता है। तो अम, पेट में जो होता है वो रेंज में होता है, मतलब एक कोई फिक्स वैल्यू नहीं है कि इतना ही अम्ल है इतना ही क्षार है, वो रेंज होता है। कभी एसिडिटी बढ़ सकती है, कभी घट सकती है, कभी क्षारीय होगा, कभी अम्लीय होगा, लेकिन एक निश्चित रेंज में होता है। इसीलिए कहते हैं पानी अधिक से अधिक पिया जाए, जिससे पानी अगर पियोगे तो वो न्यूट्रल बना करके रखता है, ठीक है ना। चलो अब आगे, समुद्री जल का पीएच मान। अब समुद्र का जल खारा होता है, सुना है आपने, तो खारा होगा तो वो जाएगा BASE की तरफ, यानी 8.5। आंसू का पीएच मान, आंसू जो होता है ये थोड़ा थोड़ा लिटिल बिट क्षारीय होता है, 7.4, ठीक है, यानी 7 से थोड़ा सा ऊपर, तो थोड़ा सा होता है क्षारीय। मानो मानव लार का जो लार बनता है उसका, तो वो भी देखो ऐसे ही सेम 6.5 से 7.5, यानी थोड़ा सा अम्लीय और से लेकर के थोड़ा सा क्षारीय तक, यानी एक रेंज में ये भी होता है। अब मुंह में कभी-कभी जो होता है लार जो बनती है उस, वो अगर अम्लीय है तब तो ठीक है, अगर वो थोड़ा सा जब ज्यादा बहुत ज्यादा अम्लीय हो जाता है तो फिर क्या होता है, आपका दांत खराब होने लगता है, दांत में रोग होने लगता है या दांत संक्षारित होने लगता है, क्योंकि दांत तो कैल्शियम फास्फेट से बना हुआ है, तो वो जब संक्षारित होने लगेगा तो दांत में दर्द होगा या दांत टूटने लगेंगे, ठीक है। और वही अगर BASE बढ़ जाएगा तब भी दिक्कत। तो यानी कि जैसे कि मानव शरीर में मैंने आपको बताया कि रेंज के बीच में होना चाहिए, ऐसे ही आपका माउथ भी है, उसमें भी आपका जो लार है वो अगर एक निश्चित रेंज में रहेगा तब तो ठीक ठाक है, बहुत ज्यादा एसिडिक हो जाएगा तब भी दिक्कत, बहुत ज्यादा BASE वाला हो जाएगा तब भी दिक्कत। इतना आपको समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं। सीएचएसएल और एमटीएस का बैच है दोस्तों, जिनको ज्वाइन करना है ज्वाइन कर सकते हैं। लोको पायलट का बैच भी आज लाइव हो जाएगा, उसके बारे में अभी मैं वीडियो अपलोड करूंगा थोड़ी देर में, तो उसके बारे में भी आपको जानकारी मिल जाएगी। जिनको ज्वाइन करना है व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप संपर्क कर सकते हैं, या फिर एमजेटी ऐप पर भी जाकर के सारी जानकारी आप ले सकते हैं। आगे मोहर लवण, देखो ये मोहर है, मोहर लिखा गया है, मोहर लवण ये क्या है? मोहर लवण दोस्तों एक द्विक लवण होता है। क्या होता है? एक द्विक लवण होता है मोहर लवण, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, वन लाइनर के रूप में ही आप याद रखेंगे। सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए, यानी कि लिस्ट वन को लिस्ट टू से मैच कराना है।
इसमें सामान्य लवण के बारे में पूछा गया है, तो सामान्य लवण जो है ये बेरियम क्लोराइड होता है। अम्लीय लवण पूछा गया है, अम्लीय लवण जो होता है ये सोडियम बाइकार्बोनेट होता है, सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है। क्षारीय लवण है, क्षारीय लवण हाइड्रोक्साइड जहां पर मिल जाए आपको, यानी OH मिल गया तो आप क्षारीय लवण लगा देंगे, तो सी का आप लगा देंगे चार, ठीक है। द्विक लवण, फिटकरी भी एक द्विक लवण का सो प्रदर्शित करता है, तो ये भी कर दिए। अब इसमें देखो कौन सा मैच कर रहा है, एक का दो, एक का दो इसमें दोनों में है। अम्लीय लवण दो का तीन, दो का तीन इनमें दोनों में भी है, तीन का चार, तीन का चार ये वाला में है, तो बी वाला ऑप्शन आपका हो जाएगा करेक्ट। क्लियर। आगे, लवण जो जल का अवशोषण करता है, ऐसे लवण जो जल को अवशोषित करते हैं वो किस प्रकार के लवण कहलाते हैं? हाइड्रोफिलिक लवण या हाइड्रोफोबिक लवण या आ, मतलब साल्ट, ठीक है, हाइग्रोस्कोपिक साल्ट या एनहाइड्स साल्ट, इन्हें कहते हैं हाइग्रोस्कोपिक लवण। क्या कहते हैं? हाइग्रोस्कोपिक लवण कहते हैं। अगला है अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन क्या होता है? अमोनियम क्लोराइड, इसका जलीय विलयन क्या होगा? इसका जलीय विलयन होगा दोस्तों क्षारीय, ठीक है। अमोनियम क्लोराइड जो है ये जब जल से विलयन करेगा तो ये क्या देगा, H2O से जब अपक्रिया करेगा तो OH माइनस आयन देगा, तो इस वजह से ये क्षारीय हो जाएगा। क्लियर। आखिरी क्वेश्चन, निम्न में से किस अभिक्रिया से अघुलनशील लवण बनते हैं? इनमें से किस प्रकार की अभिक्रिया होगी कि अघुलनशील लवण बनेंगे? उदासीनीकरण अभिक्रिया, ऑक्सीजन या अवक्षेपण अभिक्रिया या अपचयन। इनमें से क्या होगा जब अघुलनशील लवण बनेंगे? जैसे अवक्षेपण अभिक्रिया होगी जिसकी वजह से अघुलनशील लवण बनते हैं। तो ये थे दोस्तों अम्ल, क्षार और लवण से संबंधित कुछ प्रश्न और उनकी थ्योरी। आई होप आपको ये वीडियो, ये छोटा सा पार्ट्स आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। मिलेंगे अब अगले किसी चैप्टर में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।